गाइस अगर आप सब भी credit card debit card online कहीं भी यूज करते रहते हैं तो आप सबके लिए ये वीडियो बहुत ही यूजफुल रहेगा। तो गाइस जरूर इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो जो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलो गाइज शुरू करते हैं। एक जनवरी 2022 से आप सबके लिए गुड न्यूज़ है, यानी इससे पहले मैं आप सबको एक वीडियो बना के दिया ही था कि जो कि आरबीआई के गाइडलाइंस के अनुसार अभी 1 जनवरी 2022 से Tokenization अपडेट होगा। Tokenization अपडेट इसके लिए किया जाएगा जो कि फ्रॉड को रोकने के लिए Tokenization को अपडेट किया जा रहा है। Tokenization क्या है पहले आप ये जान लीजिए, Tokenization से बेनिफिट क्या मिलेगा आप ये भी जान लीजिए। Tokenization से बेनिफिट ये मिलेगा कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से कहीं भी वेबसाइट पे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, कहीं भी आप यूज करते हैं ना, तो उधर आपसे कभी कार्ड नंबर नहीं शो होगा, अभी आपको एक टोकन जनरेट हो जाएगा। यानी पहले तो आप अपना कार्ड नंबर डालेंगे, कार्ड नंबर डालने के बाद आपको ओटीपी भी आएगा, ओटीपी आप डालेंगे आपका पेमेंट भी सक्सेसफुली हो जाएगा। बट उसके बाद जो उनके वेबसाइट पे जो आपका कार्ड नंबर से पहले सेव होता था ना, वो अभी आपका कार्ड नंबर सेव नहीं होगा, नहीं एक्सपायरी डेट से होगा, नहीं सीवीवी कोड से होगा। उधर जो सेव होगा सिर्फ सिर्फ होगा वो एक टोकन नंबर, यानी आरबीआई के द्वारा जो नया अपडेट आया है Tokenization, उधर एक आपको नंबर जो उधर एक आपको टोकन जनरेट हो जाएगा। और बाद में अगर आप चाहेंगे वो टोकन के थ्रू आपका पेमेंट रिफंड करवाए कोई मर्चेंट तो भी करवा सकता है, उसमें कुछ भी इशू नहीं होगा। चाहे आप कहीं ऑनलाइन ट्रांजेक्शन किए थे, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि उसको हमको ट्रांजेक्शन को कैंसिल करवाना है तो आपको ट्रांजेक्शन कैंसिल होगा, ट्रांजेक्शन कैंसिल होगा और उसके बाद अभी आपका जो टोकन जनरेट हुआ था ना जो कार्ड का, उसी कार्ड में आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। यानी किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा, यहाँ आपको बेनिफिट ही बेनिफिट मिलेगा। बट HDFC Bank के द्वारा एक नया अपडेट आया है आज के डेट में ही, जिसमें बताया गया है कि 1 जनवरी 2022 से अगर आपका क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड किसी वेबसाइट पे, किसी एप्लीकेशन में या किसी वॉलेट में अगर आप लिंक करके रखे हैं या ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर भी कहीं आप लिंक करके रखे हैं तो 1 जनवरी 2022 को डिलीट कर दिया जाएगा। डिलीट करने के बाद अब आप बोलेंगे तो फिर हम ट्रांजेक्शन कैसे करेंगे? डिलीट होगा बट आप बाद में जब ट्रांजेक्शन करेंगे ना तो आपका पूरा कार्ड नंबर फिर से डालना पड़ेगा और फिर आप जाके कुछ भी शॉपिंग करेंगे या कुछ भी आपको परचेज करना रहेगा तो आप सब परचेज कर सकते हैं, उसमें कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। बट उसके बाद यानी 1 जनवरी 2022 के बाद जो है आपका कार्ड नंबर किसी भी वेबसाइट पे या किसी भी वॉलेट में वो शो नहीं होगा, उधर एक आपको टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा जो कि टोकन नंबर के थ्रू ही आप सबका पूरे बायोडाटा उसमें ही सेव रहेगा। यानी इससे कोई भी अभी फ्रॉड व्यक्ति जो रहता है अगर आपके साथ फ्रॉड करने की कोशिश करेगा तो फ्रॉड नहीं कर सकता है, क्योंकि उसको ये बात का पता ही नहीं चलेगा ये जो टोकन नंबर है कौन सा कार्ड का है, एसबीआई कार्ड का है या HDFC Bank का है या बैंक ऑफ इंडिया का है या बैंक ऑफ बड़ौदा का है, ये उनको नॉलेज नहीं रहेगा। तो इस वजह से आप सब फ्रॉड से बच सकते हैं। और ये जो आरबीआई का गाइडलाइंस लगाया गया है 1 जनवरी 2022 से, इसके बारे में आपसे क्या कहना है आपसे नीचे कॉमेंट में जरूर कहिएगा। आशा करता हूं कि आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। जरूर वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए जरूर चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।